गठवंधन पकका गठवंधन बान करके त्यार है भाजपा को सफाया करने के लिया अरसिस को सफाया करने के आप सभी को याद होगा कि चोड़र में हिए हमने ये भोस्णा किया था कि अगले चुनाओं में भारत रहेगा या भारत तूटेगा और आथ बरस के बाद आप कि रहे होंगे कि क्या स्थित्य हुई है आज देश तुकड़े तुकड़े होने के खगार पर पहुची चुका है और RSS और भाजपा भाजपा कोई पाटे नहीं किया एक मुखावटा है RSS का और भाजपा RSS घोर आरक्षन विरोधी संगठन और अनाजेशन है जो RSS है वही भाजपा है इसको उखवटा के दूप में हम लोग मांद देखते हैं देश में गरीवी घुरुवत लचारी विवसी कगार पर पहुचा हुआ है ताना साही बिल्कुल कम से कम पक्का ही हो चुगा है जो नरंदर मोदी RSS जो चारा है वही नरंदर मोदी कर रहे हैं किशी का सामान नहीं सभी दोगों का आप्मान लोगतंत्र के हत्या और समिधान की उप्यक्षा और हम सब एक हो करके इसका मुकाबला करने के लिए देश को बचाने के लिए देश लोगतंत्र रहेगा समिधान रहेगा हम एक रहेगे हम एक जूत रहेगे तो हमारा भारत पाएगा भारत को कोई तोड़ नहीं सकता है आपको याद होगा कि पुर्णया के रन भूमी मैदान से यह जो संखनात होने के लिए आप आम आप कर्थे हुए हैं बिहार में ही आरेस इसके रत को हमने रुका था बिहार बाशियों के साहरें बिहार जब जब करवड बदलता है तब तक धिस के उपर इसका असर होता है बिहार के करवड पर ही दिश में हवा बदलता है लोग अनुसरन करते हैं इसमें भाजपा यह जो आरेसे से गुरु गुरु औरकर की पाटी है गुरु गुरु औरकर ने बंच अप थाउट उसमें लिखा है दो खतरनाक बात लिखा है चो इनके जहन में है उनके खून में है उनके लिखा है कि क्यासिवी सनाथ मंदिर में अगर कोई दलित पहुंच जाए पूजा करने के लिए तो उसको मार के जूत्ते से मार करके उसको बाहर को और रिजर्वेशन को समाप्त करना चाहिए और रिजर्वेशन को बदलाव करना चाहिए रिजर्वेशन की ज़रूत नहीं है यह है असरी रूप आरेसेस का और भाजपाजी से करते हैं हम दो आप सब को याद होगा हम और नितीश एक हो गये हैं और कोई भी भरम में नहीं रहे गर्वन्धन विचाधारा का है और हम हमेशा साथ रहने का देश और लोगतंत बचेगा तभी हम लोग राजनिती करेंगे 24 में से 25 के रिकार्ट तोड देना है रिकार्ट तोड देना है जो चुनावानेवाला है और बिलकुल 2015 में चेसा रेकार बनाए थे उससे भी मजबूत बनाना है 2024 पचीश में मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि मैं पुर्णिया के रण भूमी मैदान में उपस्तित नहीं हो सका कुकि इलाज करके इलाज करा करके मैं आया हूं की निट आंस्प्राण कराके और यह बोलने का और आज़ें आने बिच में यह जो ताकत मैं महसूस कर रहा हूं यह हमारी बेटी रोहनी अचारी नहीं अतना बड़ा कुर्वानी दिया are तो कुरवानी उसे ने दोनेट किया, अपना जीवन डोनेट किया है, हम उस बेटी को इस अफसर पर बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, और उसके कर्या को लोटा नहीं सकते हैं, आप सब लोगों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद एक रहिए, एक जूट रहिए, और कोई भ को देश बचाना है, बाबा साब अम्मेत करके समिधान को बचाना है, बिहार को आगे बढ़ाना है, देश को आगे बढ़ाना है, माइनर्टीज की रिक्षा करना है, माइनर्टीज, हम सब लोग बोलते हैं, हिंदू, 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 हिंद कभी भी हम सफल होने नहीं देंगें, किसी भी कीमत पर होने नहीं देंगें, और अब समय आ गया है नरंदर मोदी की सरकार को जाने का, बिदाई होने का, ये पक का है, ये बिहार का ये हवान है, ये महागरवन्हन का एलान है, और ये संकल्प लेकर के आप सभी वहां से जाए ये पुर्णिया से निकलिए और हम पुर्णिया के इलाका जो सिमान्चत का जो इलाका है हमारा मौस्ट श्रक्लर इलाका है इसको किसे भी कीमत पर भिन भिन रूप में लोग आएगा आपको बाक आएगा और उसको अचानना है और एक यूठ होना है और श्रक्लर ताक्तों को एक जूठ हो करके पूरी देश की रक्षा में लग जाना है और आगे पंड़ा के चुना में पूरा चोबिस के चुना में पूरा मजबूती के साथ रिजल्ट देना है और देश को उस्वार अज़ा को माले के लिप्ट के लोगों को अभी हम मुझे से मिले थे दिल्ली में य एचुरी साहब आके मिले थे एचुरी जी मिले थे और उनसे भी हमारी काफी बिस्तार से बात होई मैं बात करते रहता हूं लोग मुलते रहते हैं और आपको याद करा देना में चाहता हूं कि ये जो रासन रासन पांच किलो तो दस किलो हम रासन दे रहे हैं रासन दे के ह ोट महांग रहे हैं याध होगा गुन ऐस्त्रमके안 कोट में मजबुति के साथ सुप्रिम fel कोड़ का विच्तना है कि राष्ण जब इंगे फैसले का सबंसे देने का अबने घर से ला रहे हैं, और भोट बांगते हैं, तो हमको पूरा बजबूत्वी के साथ तेश को बचाना है, सभी लोगों को मैं धन्यवाद देता हूं, और प्रणाम करता हूं, अदाब करता हूं, सलाम करता हूं, और सभी नेतालों को पूरे एक साथ विश्वास करके जा धन्यवाद राश्विया ध्यक्ष जी आपका संदेश सब लोगों तक पहुंचा और पुर्णिया से आगे भी जाएगा अब मैं अगरा करूंगा